हेलो दोस्तों, नमस्कार। S M K C channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, यहाँ पे हम लोग एक ज़बरदस्त डेटा, ऑफिशियल डेटा हम लोगों के सामने यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नो डाउट कोई भी रिपोर्ट सामने आती है, कोई भी डेटा सामने आता है, वो आइदर पॉजिटिव होता है या फिर नेगेटिव होता है। तो वही डेटा मैं अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। पर ये डेटा है किससे रिलेटेड? सो दोस्तों, ये डेटा है adani group के शेयर्स से रिलेटेड। एंड डेटा मतलब ये तो अदानी शेयर से रिलेटेड डेटा है, बट ये किस किस टर्म से रिलेटेड हम लोग बात कर रहे हैं? तो दोस्तों ये डेटा है mutual fund से रिलेटेड। यस, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है दोस्तों कि mutual fund यहाँ पे क्या करते हैं, स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं, राइट। एंड मैंने आप लोगों को बीच में यहाँ पे बताया भी था कि mutual fund के पास बहुत बड़ी टीम होती है, अलग अलग एक्सपर्ट रहते हैं, हज़ारों लोगों की टीम यहाँ पे रहती है। एंड इनका जो एक्यूरेसी रहता है वो बहुत ही कमाल का रहता है। इसीलिए आप लोगों ने सुना होगा कि अगर आप सेफ mutual fund में भी जाते हो तो एटलीस्ट आपके मतलब दस परसेंट तो रिटर्न्स आप लोगों को यूजुअली बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। मैं एवरेज बात यहाँ पे कर रहा हूँ, राइट। सो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन का भंडार रहता है, बहुत सारी इनके पास टीम रहती है। एंड ये चीज़ें मैंने एक वीडियो में भी आप लोगों को यहाँ पे बताई थी। क्या बताया था कि आ, मतलब बहुत सारे लोग मुझे पूछते भी थे कि कमेंट सेक्शन में, सर आप बहुत बार मैंने देखा है कि आप स्मॉल कैप कंपनीज के बारे में बताते हो, कभी कभी मिड कैप कंपनीज के बारे में बताते हो, पर इतने सारे मिड कैप है, स्मॉल कैप है, तो फिर ये आप अच्छे वाले कंपनीज सिलेक्ट कैसे करते हो, इसका राज बताइए। ये राज आप लोगों को कोई नहीं बताएगा। तो इसके ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था। सो, बहुत सारे लोग पूछेंगे कि वो वीडियो कहाँ में मिलेगा, तो डेफिनेटली स्टॉक मार्केट क्लासेस जो मैंने अभी आप लोगों को बताया दूसरा चैनल, उसके वीडियोस में यहाँ पे चले जाइए, ज़्यादा लंबे जाने की जरूरत नहीं है। हाल ही में ही बनाया हुआ था वीडियो, आप लोगों को मिल जाएगा। ये देखिए, चार महीने पहले ही है, लगभग डेढ़ लाख के करीब लोगों ने इस वीडियो को देखा था कि स्टॉक मार्केट में ज़्यादा रिटर्न्स देने वाले शेयर्स कैसे ढूंढने होते हैं, उसकी निंजा टेक्निक, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारी चीज़ें मैं सिखा चुका था आप लोगों को, सारी चीज़ें बताया था कि mutual fund का जो पोर्टफोलियो होता है ना, उसको आप लोगों ने ऑब्जर्व करना होता है, राइट। तो जितने भी मैंने आप लोगों को क्या क्या टेक्निक्स रहती है, उसमें क्या क्या आप गलतियां कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मैंने सिखाई थी। अगर आप इस वीडियो को चाहो तो देख सकते हो, मैंने कोशिश करता हूँ इसका लिंक ऊपर आई बटन पे आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। बट इस वीडियो के बाद आप लोग इसको जरूर यहाँ पे अच्छी तरीके से देख लेना एंड नोट करके रख लेना इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो आप भी यहाँ पे सीख जाओगे। तो चलिए आ जाते हैं हम वापस हमारे वीडियो के ऊपर। सो, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि mutual fund के पास बहुत सारा डेटा रहता है एंड ये क्या करते हैं, शेयर्स में पैसा लगाते हैं। सो, दोस्तों ये एक रिपोर्ट हम लोगों को देखने को मिल रही है, डेटा देखने को मिल रहा है कि जो mutual fund यहाँ पे ज़बरदस्त कंपनीज, अच्छे अच्छे कंपनीज में पैसा यहाँ पे लगाता है, बट वो adani के शेयर्स में पैसा नहीं लगा रहा है, तो ऐसा क्यों यहाँ पे हो रहा है? तो इससे रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे कुछ फंड मैनेजर्स हैं, उन्होंने भी अपने एक दो पॉइंट्स यहाँ पे सामने रखे हैं। एंड बिलीव मी दोस्तों, यहाँ पे जो मतलब अब हर एक mutual fund से रिलेटेड जो हैंडल करने वाले फंड मैनेजर्स रहते हैं, उनको अगर आप ये सवाल पूछोगे, उन्होंने जो जवाब दिए हैं दो दो पॉइंट में, तीन तीन पॉइंट में जवाब दिए, नब्बे परसेंट जवाब सबके मैच होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो भी adani के शेयर्स में पैसा लगाने के लिए जा रहा है, यहाँ पे लगाना ही नहीं लगाना है वो हर किसी का अपना अपना इंडिविजुअल पॉइंट है, राइट। अगर आप रिस्क ले सकते हो तो आप ज़रूर जा सकते हो करके, बट वो उन्होंने क्या क्या पॉइंट्स बोले हैं वो मैं आप लोगों को ज़रूर बताना चाहूँगा। तो फिर आप मतलब इन्वेस्ट करने से पहले इनके बारे में यहाँ पे क्या कर सकते हो, विचार यहाँ पे कर सकते हो। सो, जैसे कि आप सभी लोगों को मैं कुछ डेटा दिखाना चाहूँगा। डेटा मतलब क्या, अभी adani के बहुत सारे शेयर्स हैं। अभी adani टोटल गैस की बात करें, अभी adani टोटल गैस में पता है कितने हम लोगों को यहाँ पे फंड मतलब यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, फंड मतलब फंड हाउसेज की अगर मैं बात करूँ, केवल एक, सिर्फ एक, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितने कम हम लोग को दे, देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं mutual fund से रिलेटेड। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें adani गैस के बाद अदानी पावर, अदानी पावर में भी सिमिलर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, केवल एक ही फंड हाउसेज हम लोग को देखने को मिल रहा है जिन्होंने अदानी पावर में पैसा लगाकर यहाँ पे रखा हुआ है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें और कौन सा है, अदानी ग्रीन। अदानी ग्रीन में थोड़ा सा यहाँ पे लगा है, थोड़ा सा मतलब कितना, केवल दो, मतलब पिछले से थोड़ा सा ज़्यादा, दो ही फंड हाउसेज जैसे mutual fund वाले उन्होंने क्या किया है, अदानी ग्रीन के शेयर्स में यहाँ पे पैसा लगा के रखा हुआ है। Then अगर हम लोग बात करेंगे तो Adani transmission, so Adani transmission में कितना यहाँ पे है, तो अगेन सेम चीज़, सिर्फ दो यहाँ पे फंड हाउसेज जैसे mutual fund वाले उन्होंने सिर्फ यहाँ पे दो ही है जिन्होंने अदानी ट्रांसमिशन में शेयर्स खरीद के यहाँ पे रखे हुए हैं। Then अगर हम लोग बात करेंगे Adani enterprise, so Adani enterprise में कितने हैं दोस्तों, तो adani एंटरप्राइज में जो खबर सामने आ रही है बाईस फंड हाउसेजेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जिन्होंने adani एंटरप्राइज में यहाँ पे क्या किया है, मतलब mutual funds ने यहाँ पे पैसा लगा कर रखा हुआ है। सर अभी के तो एक दो एक दो थे, adani एंटरप्राइज में बाईस, मतलब ये कंपनी ज़बरदस्त रहेगी, तो ऐसी बात नहीं है। उन्होंने क्लैरिफिकेशन भी दिया है mutual fund वालों ने कि देखिए adani एंटरप्राइज अभी निफ्टी इंडेक्स का पार्ट बनने जा रहा है, तो इसीलिए हम लोगों को वो ज़बरदस्ती से हम लोग को खरीदना ही पड़ेगा। जैसे मैंने आप लोगों को बताया बहुत सारे ऐसे इंडेक्स फंड रहते हैं, राइट, वो क्या करते हैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे मतलब निफ्टी फिफ्टी के शेयर्स में ही पैसा लगाएंगे। सो निफ्टी फिफ्टी से बाहर कौन जा रहा है, वहां से पैसा वो निकाल देंगे श्री सीमेंट से, और एंटर कौन कर रहा है, adani एंटरप्राइज। फिर अगर वो न चाहते हुए भी क्या करेंगे, उनका पैसा mutual fund का इन स्टॉक्स में जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो इसीलिए यहाँ पे बाईस हम लोग को यहाँ पे फंड हाउसेजेस mutual fund के adani एंटरप्राइज में पैसा लगाते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो ये हायर नंबर का रीजन क्या था वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। एंड एक और कंपनी है अदानी पोर्ट, तो अदानी पोर्ट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो अट्ठाईस फंड हाउसेजेस देखने को मिल रहे हैं जिन्होंने इस कंपनी के शेयर्स यहाँ पे मतलब mutual funds ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके यहाँ पे रखा हुआ है। सेम चीज़ है, अदानी पोर्ट भी इंडेक्स का पार्ट है, निफ्टी फिफ्टी का पार्ट है, तो इसीलिए ज़बरदस्ती से इनको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, पैसा यहाँ पे डालना ही पड़ेगा इंडेक्स के रिटर्न्स को मैच करने के लिए। सो ये सारे पॉइंट्स हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिले हैं। बट जितने भी adani के शेयर्स अगर आप देखोगे उनका जो टोटल मार्केट कैप आप लोगों को निकलते हुए देखने को मिल रहा है, सो परसेंटेज के हिसाब से यहाँ पे डेटा सामने आ रहा है पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट बताया जा रहा है। कितना, पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट, बस इतना ही यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि mutual fund ने adani के शेयर्स में पैसा लगा के रखा हुआ है। वो mutual fund जो हमेशा बाकी मतलब स्टॉक्स में क्या करते हैं, अच्छा अच्छा पिकिंग कर लेते हैं, मतलब तेज़ी से पहले, राइट। बट यहाँ पे adani ग्रुप्स में उनका जो एक्सपोजर है वो हम लोग को ना के बराबर देखने को मिल रहा है। एंड ये जो दो स्टॉक्स में देखने को मिल रहा है ये तो मजबूरी है सर। अगर बाकी की कंपनीज अगर ये वाले जो इसमें कम हाउसेजेस देखने को मिल रहे हैं mutual fund से रिलेटेड, सो uh, अगर ये कल अगर इंडेक्स के पार्ट बनते तो यहाँ पे भी फिर हम लोग को हिस्सेदारी बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। जैसे मैंने बताया ना, वो तो उनको करना ही पड़ेगा, वो तो इनकी ड्यूटी है, राइट। इंडेक्स में जो भी यहाँ पे आता है उनको ऐड करना पड़ता है, जो निकल जाता है उनको निकालना पड़ता है। बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे सर adani wilmar का नाम नहीं लिया, adani wilmar तो जस्ट अभी अभी बाजार में आया है तो ज़्यादा डेटा यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। बाकी इतने पुराने स्टॉक्स अवेलेबल होने के बावजूद आप देख सकते हो उनमें केवल एक दो एक दो ही फंड हाउसेजेस हम लोग को यहाँ पे इन्वेस्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे कितना कम पार्टिसिपेशन mutual fund का देखने को मिल रहा है, ये हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली अभी आप ये भी सोचोगे कि रीज़न क्या है। जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में आप लोगों को बताया कि जितने भी mutual fund वाले जो फंड हाउसेज इन चीज़ों को मैनेज करते हैं, राइट, तो उनको सवाल पूछा गया तो उन्होंने दो ही जवाब दिए। उसमें से पहला जवाब है, बहुत ही सिंपल जवाब है, हर किसी को यहाँ पे पता है, वैल्यूएशन। जिस पी मल्टीपल्स पे ये कंपनी यहाँ पे काम कर रही है, बहुत ही हायर पी पे ये काम करते हुए देखने को मिल रही है। नो डाउट कि हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि भविष्य में इनको बहुत बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे सरकार की ओर से, बहुत सारा रेवेन्यू यहाँ पे आएगा एंड फिर बहुत सारा प्रॉफिट जनरेट करके इनका ई पी एस यहाँ पे अच्छी तरीके से ग्रो होगा, तो पी रेशियो मैनेज हो जाएगा। सो ये भविष्य में होने वाली बात है। बट फिर भी अगर देखा गया तो उनके जो टर्म्स जो रहते हैं mutual funds के, मतलब जो उनके कुछ अपने अपने मतलब पैरामीटर्स रहेंगे, उसके हिसाब से अगर देखा गया तो वैल्यूएशन उनको बहुत ज़्यादा लगता है इन पर्टिकुलर ग्रुप से रिलेटेड। उसीलिए उन्होंने कहा है कि वो हम क्या करते हैं, adani के शेयर्स को फिलहाल तो अवॉइड करना पसंद यहाँ पे करते हैं। नो डाउट रिटर्न्स अच्छा मिलता है, रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे तो हम लोग ये सारी चीज़ें देखते ही नहीं है, बट फिर भी हम लोगों ने ज़रूर चेक करना चाहिए, वैल्यूएशन बहुत महंगा है। एंड सेकेंड अगर कोई दिक्कत वाली बात है वो है कर्जा। ये तो हर किसी को पता है कि बहुत ही ज़्यादा कर्जा इन्होंने यहाँ पे लेकर रखा हुआ है। बीच में हम लोग को एक रिपोर्ट भी देखने को मिली थी क्रेडिट साइट की, राइट, कि यहाँ पे जो उन्होंने कर्जा लिया है वो बहुत ही ज़्यादा कर्जा लेते हुए देखने को मिला है एंड सरकार से इनको कर्जा लगातार यहाँ पे मिलता रहता है। सो ये दो रिस्क फैक्टर भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। अगेन कहना चाहूँगा, adani के शेयर्स खरीदना है नहीं खरीदना है, हर एक का अपना अपना इंडिविजुअल डिसीजन है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आप इनके शेयर्स खरीदते हो तो यहाँ पे क्या रिस्क हो सकती है, इसका अंदाज़ा आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे होना चाहिए। उसके हिसाब से फिर आप क्या कर सकते हो, आगे बढ़ने की कोशिश यहाँ पे कर सकते हो। सो इसीलिए ये जो डेटा हम लोग को देखने को मिला कि mutual fund ने भी इतना कम पैसा क्यों लगाया है, तो कर्जे से रिलेटेड एंड बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसके चलते फिलहाल mutual fund यहाँ पे क्या कर रहे हैं, adani की शेयर्स को अवॉइड करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो दोस्तों ये जो डेटा हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जरूर आप भी अपना राय कमेंट सेक्शन में यहाँ पे रख सकते हो। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, हर एक का अपना अपना अलग अलग डिसीजन यहाँ पे होता है। कुछ लोग चाहे तो खरीद सकते हैं, कुछ लोग चाहे तो इग्नोर भी कर सकते हैं, बट ज़रूर मैं भी आप लोगों की यहाँ पे मतलब बोलते हैं ना राय जानना चाहूँगा कि क्या आप इन कंपनीज में जाना चाहोगे, अगर हाँ तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, अगर ना अवॉइड कर रहे हो तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, राइट। ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं हर एक कमेंट को अच्छी तरीके से पढ़ने की कोशिश यहाँ पे करने वाला हूँ। सो डेफिनेटली ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट्स हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल तो ये एक mutual fund से रिलेटेड ये जो आज का दिन का जो डेटा था, शायद से बहुत सारे न्यूज़ चैनल ने भी इस चीज़ को यहाँ पे कवर यहाँ पे किया था, राइट, जो कि आज हम लोग को ऑफिशियली भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो देख लेते हैं आने वाले समय में adani के शेयर्स कैसे परफॉर्मेंस यहाँ पे देते हैं, उसके हिसाब से हम लोग को सारी चीज़ें और भी मॉडिफाई होते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल सकती है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।